नमस्कार दोस्तों, आज हमारे बीच मोहम्मद Siraj Sahil जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार, राजनीतिज्ञ। आइए हम इनसे जानना चाहते हैं कि 2024 में मोदी जी सत्ता में वापस लौट रहे हैं, क्या bjp की सरकार पूर्ण बहुमत के साथ आ रही है? आपका क्या ओपिनियन है?
मेरा ये मानना है कि जो विपक्षी दल हैं वो अपने निजी स्वार्थों में, अपने अहम में, अपनी पार्टी को आगे बढ़ाने के मकसद से लगे हुए हैं, ना कि राष्ट्र निर्माण में या bjp को टक्कर देने के लिए सैक्रिफाइस करने की स्थिति में हो। कोई भी राजनीतिक दल, चाहे bjp हो चाहे congress हो, उसके नेतृत्व में ही चुनाव होना चाहिए, देखा जाए। लेकिन हमारे यहाँ तमिलनाडु के मुख्यमंत्री स्टालिन, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, तेलंगाना के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव, इसी तरह से नॉन bjp के जो स्टेट हैं वो लोग जो प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं। सबसे पहले आपको भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए उसकी नकारात्मक नीतियों को जनता को बताना होगा और एक बड़ी लकीर खींच के दिखाना होगा कि उन्होंने ये नहीं किया, मैं ये करूंगा। एक वैकल्पिक व्यवस्था पेश करना चाहिए। सिर्फ ये कहने से कि वो सांप्रदायिक है, हिंदू मुस्लिम कराती है, पत्रकारों पे हमें ऐसी आती है, 24 घंटे एक ही यार आपकी bjp ये कराती है। bjp अगर हिंदू मुस्लिम करा के जीत रही है तो तुम पत्रकारिता छोड़ दो, घर बैठो, क्योंकि जब देश की जनता ही तो वोट दे रही है, तो अगर हिंदू मुस्लिम करा के bjp दो बार जीत गई तो हिंदू मुस्लिम करा के तीसरी बार भी जीत जाएगी। तो काम करे हो चाहे ना करे, तो तुम कैसे पत्रकार हो, कैसे राष्ट्र हितैषी हो, कैसे विपक्षी नेता हो? ऐसी व्यवस्था करो कि bjp अगर हिंदू मुस्लिम कर भी रही है तो वो उसमें सफल ना हो। आप ऐसी व्यवस्था लेके आओ कि आप बताओ कि सब भारतीय हैं, हम ऐसी व्यवस्था करेंगे। तुम ऐसी व्यवस्था इसलिए नहीं ला पाते हो क्योंकि तुम खुद चोर हो। मुलायम सिंह परिवार परिवारवाद में मुलायम सिंह की पार्टी, लालू की पार्टी परिवारवाद, मायावती की पार्टी परिवारवाद, स्टालिन की परिवारवाद, ठाकरे की परिवारवाद, congress की परिवारवाद, सब परिवारवादी हो, अपने अपने परिवार को आगे बढ़ा रहे हो। अरे किस मुंह से जनता के पास जाओगे कि bjp को वोट ना दो? मैं bjp का समर्थक नहीं हूं, मैं बात जायज कह रहा हूं कि आप लड़ाई कैसे जीत सकते हो। ना आपके पास सामर्थ्य है, ना शक्ति है, ना रणनीति है, ना प्लानिंग है और ना एकजुटता है। चलो अगर bjp को 31-32% वोट मिलता है, अरे ये कहते हो 32% की सरकार है, अरे सरकार है तो तुम 32 को अलग कर दो अगर, तो 68% हो, तो 68% होने के बावजूद 32 वाले से हर बार हार रहे हो, तो तीसरी बार भी हारने को तैयार हो। ये मैं कह रहा हूं एक पत्रकार होने के नाते और एक पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते।
आपने नीति की बात कही है कि किस नीति और किस मुंह से वो उनके पास जाएंगे या उनके पास क्या प्लान है, तो अगर उनके पास प्लान नहीं है तो आपके पास क्या प्लान है कि वो सभी पार्टियां मिलके बीजेपी को हरा के प्रधानमंत्री पद की दावेदार बन सकता है उसमें कोई?
कि जो क्षेत्रीय दल हैं, जिनके मुख्यमंत्री वहां हैं, वो लोग जो है मुख्यमंत्री मान लीजिए वहां जो है बन गई है ममता बनर्जी, तो ऐसा ना करें, गलतफहमी ना पालें कि तृणमूल के ही सारे सांसद जीते। अरे सांसद का चुनाव देश के लिए होता है, विधानसभा का चुनाव राज्य के लिए होता है। इसी तरह नीतीश के साथ जो गठबंधन किए हुए हैं लालू प्रसाद के लड़के, वो ये ना सोचे कि हम डिप्टी सीएम है इसलिए हमें ज्यादा सीट मिले। ऐसे ही जो है समाजवादी पार्टी ये ना कहे कि मैं बहुत बड़ी पार्टी हूं, मैं ज्यादा सीटें लड़ूं। अरे बहन जी को भी दो, कांग्रेस को भी दो। बहन जी कांग्रेस और जो क्षेत्रीय दल है तुम मिल जाओ यूपी में तो 80 में से जो है तुम 40 सीटें जीत जाओगे हर हालत में। लेकिन तुम नहीं मिलते हो, या तो तुम बीजेपी से डरते हो, या तो बीजेपी से डरते हो, या तुम्हारा निजी स्वार्थ है कि मेरे सांसद पहुंचना चाहिए। इसी चक्कर में तो बीजेपी से हार रहे हो। बीजेपी की रणनीति बहुत समझदारीपूर्ण है। वो ये देखती है कि अगर निषाद पार्टी के अध्यक्ष कुछ एमपी ला सकते हैं तीन चार, तो वो उनको चार की जगह छह एमपी दे देते हैं, अपनी तिलांजलि देते हैं। फिगर तो उनकी बढ़ती है, उनके गठबंधन की बढ़ती है। कांग्रेस जो है, समाजवादी पार्टी, मायावती, जनता दल यूनाइटेड, जनता राष्ट्रीय जनता दल और स्टालिन। अब स्टालिन मान लिए तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं तो वे चाहेंगे ज्यादा एमपी मेरे, मेरे जाएं। अरे बेवकूफ तो है ही हो, अगर तुम्हारे आधे एमपी भी जाए और आधे उन लोगों को दे दो जिनकी शक्ति से एमपी में स्ट्रेंथ मजबूत हो जाएगी और बीजेपी सत्ता से बाहर हो जाएगी, तो उसको दो। पहले तुम्हें बीजेपी को सत्ता से हटाना है कि अपनी स्ट्रेंथ बढ़ाना है, ये तय करो। अब नवीन पटनायक हैं, कितने साल से मुख्यमंत्री हैं, सात आठ टर्म हो गए। नवीन कुमार एक अच्छे नेता हैं, वो प्रधानमंत्री पद के दावेदार भी हो सकते हैं। तो नवीन बाबू जो है वहां कांग्रेस के साथ तालमेल करें बीजेपी को हराने के लिए, और कांग्रेस भी अपनी औकात में रहे, उनसे कम सीटें माने। ऐसे ही गुजरात में कांग्रेस जो है सीटें ज्यादा ले, तो कांग्रेस अगर राष्ट्रीय पार्टी है तो जो क्षेत्रीय दल है उनको भी औकात में रह के कांग्रेस का सम्मान करते हुए उसके एक तरह से नेतृत्व में या उसके छतरी के नीचे चुनाव लड़ना चाहिए। प्रधानमंत्री बनने के सपने देख रहा है, और कोई प्रधानमंत्री ऐसा नहीं है कि पद में प्रधानमंत्री बनने लायक लोग नहीं है। कपिल सिब्बल है, यशवंत सिन्हा है, जीतन राम मांझी है, हम पचास नाम गिना देंगे जो मोदी के मुकाबले प्रधानमंत्री बन सकते हैं। तो नीतीश बाबू ही क्यों? ये रणनीति भी गलत है। आपने रणनीति की बात पूछी, रणनीति ये बनाओ कि हम सारे विपक्षी एकजुट होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से हटाएंगे। जीतने के बाद संसदीय दल की बैठक होगी, जो व्यक्ति को संसदीय दल अपना नेता चुनेगा प्रधानमंत्री बनेगा। अब चाहे स्टालिन के पार्टी के पांच सांसद जीत के आए और कोई बहुत काबिल है उसमें, उसको जो है गुप्त मतदान से लोगों ने प्रधानमंत्री चुने, वो बन जाए। कांग्रेस के पचास जीत के आए और राहुल गांधी को लोग ना चाहें अगर गुप्त मतदान में, तो राहुल नहीं बनेंगे।
मोदी जी तो हटेंगे, तुम्हें रणनीति बनाना नहीं आती है। तुम्हारे कांग्रेस के नेता इतने घमंडी हैं कि लोगों को बुला के टाइम दे के भाग जाते हैं। बीजेपी वाले जो है लोगों से खुशी से मिलते हैं, सम्मान से मिलते हैं, देते कुछ नहीं है, लेकिन सम्मान अगर किसी को दे दिया तो आदमी इसी में खुश हो जाता है कि हमसे जो है इन्होंने आधे घंटे का टाइम दिया, पौन घंटे जो ये मिले। पद यात्रा से जो है तू देश जीत लेगा। पहले कांग्रेस की ओवर हालिंग करो, उसके अंचर पंचर टाइट करो। तुम्हें समझ ही नहीं है, अंग्रेजी पढ़ लेने से, विदेश चले जाने से क्या हो जाता है। विदेश तो जो है अखिलेश भी गया है, विदेश जाने से कोई काबिल हो जाता है। अखिलेश यादव को मैं कहता हूं अगर 10 मिनट मेरे सामने बैठ जाए तो मैं पत्रकारिता और नेतागिरी सब छोड़ दूं। मुख्यमंत्री, विधायक, एमपी या निगम पार्षद भी सही मायने में वो है जो जन सरोकार का रास्ता अपनाए और लोगों की मदद करे। मैं कहता हूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टक्कर देने वाले बहुत से नेता हैं, मैंने दो नाम ले दिए, कपिल सिब्बल साहब और यशवंत सिन्हा साहब।
इस तरह से आपने दो बड़े नेताओं के आपने नाम लिए हैं, तो क्या लगता है आपको कि वो प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं?
हाँ, मैं आपको ये कहना चाहूंगा, उत्तर प्रदेश के जब चुनाव हो रहे थे तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल साहब के पिता श्री नंद कुमार बघेल, जो राष्ट्रीय मतदाता जागृति संस्था के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा अपने बेटे से, कांग्रेस की नीति देखिए कि हमें जो है तुम उत्तर प्रदेश में घूमने का मौका दो तो हम कांग्रेस को मजबूत करके कुछ सीटें जिता लेंगे। अगले ने इस शर्त पे उनको निकलने दिया कि आप चुनाव तक जो है यूपी नहीं जाएंगे। जो एक मुख्यमंत्री का पिता है, सत्तासी साल की उम्र रखता है, अनुभव रखता है, जिस व्यक्ति का बेटा खुद मुख्यमंत्री है, उसकी सलाह, दिशा निर्देश और एडवाइस लेने को राहुल प्रियंका तैयार नहीं है। ऐसे कांग्रेस चलती है। अरे कोई आदमी मुफ्त में तुम्हें चमकने का, आगे बढ़ने का रास्ता दे रहा है तो उसको तो ले लो, सुन तो लो भाई, करो चाहे ना करो, कहावत है सुनो सबकी करो अपने मन की। तो सुनने का टाइम नहीं, किससे? मुख्यमंत्री के पिता की बात सुनने का टाइम नहीं है, तो आम आदमी को भारत जोड़ो यात्रा करके तुम कैसे जोड़ लोगे, क्या रणनीति बना लोगे? राहुल गांधी जिंदा, अबे जिंदाबाद ऐसे नहीं होता है, जिंदाबाद लोगों के दिलों में उतरोगे तब होगा। भ्रम होता है, भ्रम फैलाया जाता है, लेकिन अगर कहीं पे बहुत ज्यादा भ्रम फैला दोगे आप और कोई व्यक्ति ईमानदार वहां पे है तो एक रिवर्स चलेगा ब्लैक एंड व्हाइट। जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने हिमाचल प्रदेश में बहुत पैसा खर्च किया, नड्डा जी का प्रदेश था, वहां हार गए।
तो इसका मतलब सिर्फ़ पैसे से नहीं जीता जा सकता, पश्चिम बंगाल में हार गए, वहाँ बहुत पैसा खर्च किया, पूरी कैबिनेट बैठी, अब यूपी में जीत गए। तो अब कि योगी का राज चलता है या ब्रांड है इसलिए यूपी जीते, नहीं, बहुत सी चीजें राजनीति में काम करती हैं। अब केजरीवाल अगर पंजाब में जीत गया तो बहुत बड़ा सुरमा थोड़ी हो गया। पंजाब में जो है बीजेपी और अकाली का गठबंधन टूट गया था, कांग्रेस में सिद्धू और चन्नी को लेके उठापटक चल रही थी अब मैं अमरिंदर सिंह को, इसलिए बर्बाद हुए। तो कई बार जो है ऐसी चीजें लोगों को मिल जाती हैं, उससे जो ये सोचते हैं कि मेरी हवा है, हवा हवा किसी की नहीं है। जनता जो है जब चाहेगी किसी को भी उखाड़ फेंकेगी।
बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आम जनता से भी और सभी पार्टी के बड़े बड़े जो नेता हैं उनसे कहना चाहूँगा ताकि नीति और रणनीति पे वर्क करके देश में अच्छी पार्टी, अच्छा शासन, लोगों को सारी सुविधाएँ और सब जो होना चाहिए वो मिलना चाहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, स्टूडियो में आप आए, thank you very much.
धन्यवाद।